हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, क्लास 10 में जितने भी स्टूडेंट थे उनका यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम समाप्त हो गया है। कई राज्य ऐसे हैं जहां पे यूपी बोर्ड स्टार्ट है और कई राज्य ऐसे हैं जहां पे यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम चल रहा है। फ्रेंड्स देखिए, कितने स्टूडेंट ये हैं कि उनके मन में डाउट चल रहा है कि 10 का पेपर हो गया, अब 11 में जब हमें एडमिशन लेना है तो हम जीव विज्ञान से पढ़ें या गणित से पढ़ें, किसमें नौकरी आपको ज़्यादा मिलने की चांस है, किसमें कम मिलने की चांस है, किस क्षेत्र में आपको नौकरी के आसार ज़्यादा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल से फ्रेंड्स आपको बताएंगे आपका मिशन 2024 में 11th में कौन सा subject लें। ठीक है फ्रेंड्स, आपको डिटेल से बताएंगे। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब साथ में कर लीजिएगा। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपको पूरा बताते हैं, यहाँ पे जीव विज्ञान है और यहाँ पे गणित है। देखिए यहाँ पे पीसीबी एक होता है, पीसीएम होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बता दें कि जो यहाँ पे आपका पी है, पी का मतलब होता है फिजिक्स। क्या है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे पूरा देखिए आप, फिजिक्स, ठीक है। और सी का यहाँ पे मतलब है केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री। और यहाँ पे बी का मतलब है तो biology. क्या होता है, biology. और फ्रेंड्स देखिए, यदि आप जीव विज्ञान से पढ़ते हैं, जीव विज्ञान का मतलब है कि जीव जंतु, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। इसके साथ में फ्रेंड्स आपको यदि चित्र बनाना अच्छा लगता है, आपको उसमें इंटरेस्ट है, तो आप जीव विज्ञान लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको लास्ट में बताएंगे कि किस में ज़्यादा नौकरी मिलता है और जीव विज्ञान से पढ़ेंगे तो आपको किस क्षेत्र में नौकरी मिलेगा, यदि आप गणित पीसीएम से पढ़ेंगे तो किस क्षेत्र में आपको नौकरी मिलेगा। पहले यहाँ पे इसका मतलब समझ लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ भी पी का मतलब है आपका फिजिक्स, ठीक है, यहाँ पी का मतलब है फिजिक्स, सी का यहाँ मतलब है केमिस्ट्री, केमिस्ट्री, ठीक है, और यहाँ एम का मतलब है आपका मैथ, ठीक है। अब देखिए यहाँ बात करते हैं फ्रेंड्स, आपको पीसीबी और पीसीएम का मतलब समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं कि यदि हम पीसीबी करते हैं यानी जीव विज्ञान से पढ़ते हैं तो आपको किस क्षेत्र में नौकरी मिलेगी। देखिए फ्रेंड्स, जो नौकरी की बात होती है, आपको नीट कर रहे हैं, नीट, ठीक है, आप सीधे डॉक्टरी के लिए सबसे ज़्यादा यदि डॉक्टरी क्षेत्र में जाना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं आप, तो आपको क्या करना चाहिए, जीव विज्ञान से ही पढ़ना चाहिए। यदि जीव विज्ञान से पढ़ेंगे तभी आप डॉक्टर बन सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। डॉक्टर के क्षेत्र में आपको नर्स का कोर्स, ऐसे बहुत से कोर्स होते हैं जो जीव विज्ञान से करते हैं तभी आप वो कोर्स कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, यदि गणित से करते हैं, पीसीएम जो आप लेते हैं यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेते हैं, तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा नौकरी का चांस है। देखिए फ्रेंड्स क्या है इसमें, आपको इंजीनियर के क्षेत्र में जा सकते हैं, इंजीनियर, ठीक है, इंजीनियर बन सकते हैं। साथ में इसके अलावा जो पुलिस की नौकरी होती है, पुलिस हो गया, एसआई हो गया, ठीक है, पुलिस हो गया, एसआई की नौकरी जो हो गया। फिर इसके बाद एयरफोर्स, ठीक है, एयरफोर्स, और इसके साथ में नेवी, ठीक है, नेवी, रेलवे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जितने भी बता रहे हैं डिपार्टमेंट, इसमें सबसे ज़्यादा आपको रेलवे हो गया, एसएससी हो गया, रेलवे में, एसएससी में सबसे ज़्यादा आपको इस फील्ड में नौकरियां सब मिलती है फ्रेंड्स, यदि आप मैथ से पढ़ते हैं तो, ठीक है। तो आपको इंजीनियर, अभी इंजीनियर में कौन सा आप बीटेक कर सकते हैं, पॉलिटेक्निक कर सकते हैं, आईटीआई कर सकते हैं, ठीक है, आप पुलिस में जा सकते हैं, एसआई बन सकते हैं, एयरफोर्स में भी, रेलवे, एसएससी, इन सब में नौकरी पाना आपके लिए आसान होगा यदि आप मैथ्स पीसीएम पढ़ते हैं तो, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों में आपको जिसमें इंटरेस्ट हो, सबसे ज़्यादा ये मायने रखता है कि आपको पढ़ने में किस सब्जेक्ट को इंटरेस्ट है, आपको किस सब्जेक्ट में आपकी सबसे ज़्यादा रुचि है, पढ़ने में कौन सा सब्जेक्ट आपको सबसे अच्छा लगता है, वही सब्जेक्ट लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। वो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, किसमें आपकी रुचि है, बायोलॉजी बायोलॉजी में है या मैथ में है। लेकिन फ्रेंड्स देखिए, आपको बता दें कि मैथ वाले जितने भी स्टूडेंट होते हैं उनको अपार नौकरियां मिलती है, माना अपार क्षेत्र है, ठीक है। उनका पुलिस बनना, air force, navy, railway, SSC में जितने भी फील्ड में जिसमें आपके मैथ का क्वेश्चन पूछा जाता है, वहाँ पे आपको मैथ से ही पढ़े रहेंगे तभी आप इस फील्ड में जा सकते हैं, ठीक है। यदि बायो से पढ़े हैं तो आप डॉक्टर वॉक्टर के फील्ड में जा सकते हैं, गणित से पढ़े हैं तो आपको इंजीनियर इंजीनियर बनना आसान होता है। लेकिन लास्ट में एक पॉइंट आपको ज़रूर बताएंगे फ्रेंड्स कि आपका जिसमें इंटरेस्ट होगा, जिसको पढ़ने में आपकी रुचि होगा, ठीक है, वही सब्जेक्ट लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स आपको बता दें कि आपका कुछ समय के बाद एक वीडियो, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो आपका रहेगा और ये टॉपिक रहेगा आपका नेक्स्ट वीडियो का कि किस फील्ड में, यानी किससे हम ज़्यादा कम समय में, यानी कौन सा डिग्री हम प्राप्त करें जिससे हमको कम से कम समय में आसानी से नौकरी मिल जाए, ठीक है फ्रेंड्स। आसानी से यदि नौकरी आप चाहते हैं तो जो कोर्स बताएंगे फ्रेंड्स, आप उस कोर्स को उस कोर्स को कर लीजिए, तो आपको कम से कम समय में, मिडिल क्लास के हैं, कम से कम समय में आप नौकरी आसानी से पा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।